BHU B.Ed का eligibility criteria, paper structure, BHU B.Ed को लेकर आपको कोई भी छोटा बड़ा डाउट कुछ भी हो, पूरे इंटरनेट पर one of the best one stop destination है CUET BHU B.Ed. 2025 वाला प्लेलिस्ट। इस प्लेलिस्ट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, नीचे कमेंट में मैं पिन कर दूंगा। इस पूरे प्लेलिस्ट में BHU B.Ed का हर छोटा से छोटा इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन, जो भी बड़े इंफॉर्मेशन है BHU B.Ed से रिलेटेड, वो सब कुछ आपको देखने के लिए मिल जाएगा। उन पूरी बातों को अगर आप समझ लेते हो, सभी वीडियोस को उस प्लेलिस्ट में देख लेते हो जो कि एकदम short and crisp to the point है, तो होता क्या है कि एक तरह से एग्जाम से पहले ही आप एग्जाम के बारे में इतना कुछ जान लिए रहते हो कि आपकी बहुत हाई प्रोबेबिलिटी हो जाती है BHU B.Ed में इजीली मेक थ्रू करने के लिए, इजीली सिलेक्शन पाने के लिए। क्योंकि इंटरनेट पर इधर उधर भटकने के बजाय सबसे बेस्ट तरीका क्या है कि प्लेलिस्ट में जाइए, सभी videos line by line explained है, पूरा देख लीजिए। BHU B.Ed को लेकर सभी डाउट एंड क्वेरीज क्लियर हो जाएंगे, प्रिपरेशन को लेकर आपका फोकस बहुत अच्छा हो जाएगा और बहुत हाई प्रोबेबिलिटी हो जाएगी कि आप सेलेक्ट हो जाओ। और जो भी कैंडिडेट्स ऐसे हैं जिनको प्रिपरेशन क्लासेस वगैरह की आवश्यकता है, जिनको मॉक टेस्ट वगैरह लेना है, उन सबसे रिक्वेस्ट है कि बिना, बिना ये वाला वीडियो लेक्चर देखे ना तो आप Delhi Bytes का कोई भी प्रिपरेशन क्लास ज्वाइन करिएगा, ना तो कोई भी मॉक टेस्ट या नोट्स कुछ मत लीजिएगा जब तक कि आप ये वाला वीडियो ना देख लो। ये वीडियो कहां मिलेगा? ये वीडियो लेक्चर भी आपको इसी प्लेलिस्ट में मिल जाएगा, CUET BHU B.Ed. 2025 वाले प्लेलिस्ट में। आगे बढ़ने से पहले मैं मान के चल रहा हूं कि आपने प्लेलिस्ट देख लिया होगा, आपको एलिजिबिलिटी का इतना बेसिक सा अंडरस्टैंडिंग है, फिर भी उस बात को मैं वापस से रिपीट करके शॉर्ट में समझा रहा हूं आपको, ध्यान दीजिएगा। इंडिया के किसी भी central university में अगर आप B.Ed में एडमिशन लेने जाते हो या फिर किसी भी मेजॉरिटी ऑफ द यूनिवर्सिटी या कॉलेज में आप एडमिशन लेने जाते हो B.Ed में, तो होता क्या है ना, आप किसी भी सब्जेक्ट के हो, चाहे आप मैथ के हो, चाहे साइंस के हो, चाहे लैंग्वेज के हो, चाहे सोशल साइंस के हो, सभी बच्चे एक पेपर आता है, एक कॉमन सा पेपर आता है, उस पेपर को देते हैं। जब उस पेपर को पास कर लेते हैं और कॉलेज में जाते हैं तो वहां पर कॉलेज में टीचर पूछता है कि हाँ भाई, अच्छा आप पास करके आए हो, आपका एडमिशन हो गया, आप कौन से सब्जेक्ट से हो? अच्छा साइंस के हो, ठीक है तुम चले जाओ सेक्शन सी में। अच्छा तुम मैथ के हो, तुम चले जाओ सेक्शन डी में। तुम सोशल साइंस के हो, तुम चले जाओ सेक्शन ए में। तुम लैंग्वेज के हो, तुम चले जाओ सेक्शन बी में। तो बेसिकली होता क्या कि एडमिशन के बाद जो बच्चा जिस सब्जेक्ट कर रहा था उस हिसाब से B.Ed के कॉलेज में लोग सेक्शन वगैरह बना के भेज देते हैं। लेकिन as far as BHU concerned है तो BHU में एडमिशन से पहले ही आपको बताना होता है कि आप किस सब्जेक्ट से बिलोंग करते हो। क्या आप मैथमेटिक्स के हो, जिसका सिलेबस इस वीडियो में हम डिटेल में समझेंगे, क्या आप लैंग्वेज से हो, क्या आप साइंस से हो, क्या आप B.Ed social science and humanities से हो। क्योंकि, क्योंकि, क्योंकि अगर इन सब में से अगर मान लो आप B.Ed social science and humanity के हुए, तो आप डिफरेंट पेपर दोगे, आपके लिए जो पेपर आएगा वो टोटली अलग होगा जो मैथ्स वाले के लिए आएगा। अगर आप साइंस के हो तो आपका पेपर टोटली अलग होगा, अगर आप लैंग्वेज के हो तो आपका सिलेबस और पेपर टोटली अलग होगा। और इस तरीके का सिस्टम ना हमको बीएचयू में देखने के लिए मिलता है and almost cut to cut same to same देखने के लिए हमको दिल्ली यूनिवर्सिटी में भी मिलता है। तो कोई बच्चा ऐसा है कि बीएचयू B.Ed के साथ साथ DU B.Ed का भी पेपर दे रहा है तो ध्यान दीजिएगा, जो मैथमेटिक्स का सिलेबस मैं यहां पर एक्सप्लेन कर रहा हूं, जो मैथमेटिक्स का सिलेबस मैं यहां पर एक्सप्लेन कर रहा हूं, same syllabus same paper structure 100% same to same Delhi university के B.Ed में भी फॉलो होता है। एटलीस्ट यहां पर हेडिंग देखकर हमको एक बात तो क्लियर है कि जो BHU B.Ed का पेपर है बेसिकली CUET कंडक्ट कराता है। तो होता क्या है, बीएचयू अपना पेपर खुद नहीं कराता है, दिल्ली यूनिवर्सिटी भी अपना पेपर खुद नहीं कराता है, ये दोनों के दोनों ही अपना एडमिशन लेते हैं CUET के एग्जाम से। तो होता क्या है कि बीएचयू में B.Ed में मैथ्स में एडमिशन लेने के लिए, B.Ed मैथमेटिक्स में एडमिशन लेने के लिए आपको COQP07 वाला पेपर कोड का पेपर देना होता है CUET का। तो होता क्या है, सेम COQP07 वाले पेपर कोड से दिल्ली यूनिवर्सिटी वाले भी एडमिशन लेते हैं। तो इस पे आपको कोई कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। B.Ed मैथमेटिक्स मतलब COQP07, same syllabus paper pattern follow होता है, चाहे बीएचयू हो चाहे दिल्ली यूनिवर्सिटी हो। तो बेसिकली हम यहां पर बात कर रहे हैं BHU B.Ed CUET B.Ed mathematics के रिगार्डिंग। जो कुछ भी मैं एक्सप्लेन कर रहा हूं ये कौन से सब्जेक्ट के स्टूडेंट्स पर लागू होता है। तो मैथमेटिक्स में जो बच्चे मैथ्स बैकग्राउंड से हैं, स्टैटिस्टिक्स से हैं, कंप्यूटर साइंस वाले हैं, ये सारे के सारे B.Ed मैथमेटिक्स हेड के अंदर आते हैं। ये बात CUET BHU B.Ed 2025 वाले प्लेलिस्ट में आपको देखने के लिए मिल जाएगा कि बेसिकली मैथमेटिक्स में मैथ्स, स्टैटिस्टिक्स, कंप्यूटर साइंस के जो सब्जेक्ट वाले बच्चे होते हैं वो BHU B.Ed मैथमेटिक्स के हेड के अंदर आते हैं। तो इन सब का पेपर कोड COQP 07 वाला बेसिकली होगा। तो ध्यान देना, जो भी बात मैं सिलेबस में समझाऊंगा आपको यहां से, वो बातें आपके लिए बहुत ज्यादा बहुत बेहतर ढंग से तब हेल्पफुल होंगी जब आप गूगल के प्ले स्टोर में जाओगे, Delhi Bytes का ऐप इंस्टॉल करोगे और सबसे टॉप में एक आइकन बना होगा B.Ed and B.Ed Special Education करके, उस आइकन को ओपन करो और वहां से ओरिजिनल ऑथेंटिक जो लास्ट ईयर BHU B.Ed का CUET का जो पेपर ऑनलाइन हुआ था वो पेपर आपको वहां पर ऑनलाइन फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाएगा। जाना आराम से COQP 07 B.Ed mathematics वाला कोर्स को ओपन करना, उसमें प्रीवियस ईयर पेपर आपको फ्री ऑफ कॉस्ट देखने के लिए मिलेगा, उसको डाउनलोड कर लोगे तो जो भी बातें मैं आपको समझा रहा हूं ज्यादा बेहतर ढंग से समझ में आएगा। ध्यान दीजिएगा, प्लीज जाके प्रीवियस ईयर पेपर ना तो यूट्यूब पर ढूंढना ना तो गूगल पर, क्योंकि वो लोग अक्सर मॉडल पेपर वगैरह सॉल्व करवा देंगे, किसी और यूनिवर्सिटी का पेपर सॉल्व करा देंगे BHU B.Ed के नाम पर, क्योंकि सिंस ये पेपर वगैरह ऑनलाइन होता है तो टाइमली आपको सेव करके ऐप में अवेलेबल कराना पड़ता है। तो Delhi Bytes being the oldest and most trusted platform, ये आपको Delhi Bytes के ऐप में ओरिजिनल और ऑथेंटिक पेपर मिल जाएगा। हम आ जाते हैं B.Ed मैथमेटिक्स पर। COQP 07 वाला पेपर कोड है, जब तुम प्रीवियस ईयर पेपर देखोगे तो तुमको ऑफन पेपर में देखने के लिए मिलेगा कि वो लोग पार्ट ए भी पूछ रखे हैं। ये जो पार्ट ए, ये ए है ना, ये केवल 2023 तक आता था। तो जब आप प्रीवियस ईयर पेपर देख रहे हो या कहीं इंटरनेट यूट्यूब वगैरह से कहीं से डाउनलोड किए तो कंफ्यूज मत होना। जो पार्ट ए है 2023 तक आता था, 2024 से ये पार्ट ए हटा दिया गया है और अब मैथमेटिक्स का सिलेबस केवल और केवल इतना है जहां पर वो आपसे टीचिंग एप्टीट्यूड, मैथमेटिक्स, स्टैटिस्टिक्स और कंप्यूटर साइंस के मेजर क्वेश्चंस आपको देखने के लिए मिलेंगे। इसके बाद भी कोई डाउट और क्वेरी रहे तो आप मेरे से Instagram पर जुड़ सकते हो, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, या फिर ये यूजर आईडी डायरेक्टली आप Instagram पर सर्च करिए। तो आ जाते हैं B.Ed Mathematics COQP07। हम सबको क्लियर है कि पार्ट ए अब नहीं आता है पेपर में, 2024 से ये पूछना बंद कर दिए पार्ट ए, तो मैंने बस दिखा दिया है so that previous year paper अगर आप कहीं देख रहे हो तो कंफ्यूज मत होना। अब पेपर में केवल और केवल 75 क्वेश्चंस ही आते हैं, जिसमें से मोटी मोटा मोटी मोटा 25 क्वेश्चन मैथमेटिक्स के होते हैं, 15 क्वेश्चन आपको स्टैटिस्टिक्स से देखने के लिए मिलेगा, 10 क्वेश्चन आपको टीचिंग एप्टीट्यूड से देखने के लिए मिलेगा, एंड यस 25 क्वेश्चन, 25 क्वेश्चंस आपको कंप्यूटर साइंस से देखने के लिए मिलेगा। और एग्जाम क्वालिफाई करने के लिए इसका बहुत बड़ा रोल BHU B.Ed Mathematics के पेपर में होता है। तो ये रहा एक मोटी मोटा Paper Structure। मैं इसको और इलेबोरेट कर दे रहा हूं कि मैथमेटिक्स में क्या पढ़ना है, कंप्यूटर साइंस में क्या करना है। मैं पेपर को और ढंग से आपको दिखा दे रहा हूं कि 2023 में इन्होंने क्या पूछा था, 2024 में किस टॉपिक से पूछा था। तो बेसिकली CUET BHU B.Ed Mathematics के पेपर में आपको जो टॉपिक्स पढ़ना है, basically number system, rational number, HCF, LCM, co prime number, algebra, divisibility rule, polynomial, percentage and ratio, angles, linear, corresponding, adjacent, alternate angle, Pythagoras triplet, quadrilateral, mensuration, simple interest and compound interest, application of trigonometry, permutation combination. Statistics में आपको data handling, mean, median, mode, range, इससे क्वेश्चन देखने के लिए मिल जाएगा। Data interpretation, frequency, upper limit, lower limit वगैरह से क्वेश्चन देखने के लिए मिल जाएगा। प्रोबेबिलिटी से क्वेश्चन देखने के लिए मिल जाएगा। ध्यान दीजिएगा, प्रोबेबिलिटी और परम्यूटेशन कॉम्बिनेशन इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन डायरेक्ट डायरेक्ट आता है यहाँ से, बहुत कठिन नहीं रहता है, लेकिन ऑफन बच्चों का प्रोबेबिलिटी और परम्यूटेशन कॉम्बिनेशन बहुत स्ट्रांग नहीं रहता है, तो ये ज्यादा स्कोरिंग रहता है as far as mathematics, statistics वगैरह कंसर्न है। तो लीनियर इक्वेशन, ग्राफ्स, क्वाड्रेंट्स, इसका क्वेश्चन आपको देखने के लिए मिल जाएगा। Less than ogive, more than ogive वगैरह का क्वेश्चन, ये सब आपको देखने के लिए मिल जाएगा। टीचिंग एप्टीट्यूड भी एक बहुत इंपॉर्टेंट सेक्शन है CUET BHU B.Ed Mathematics के पेपर में। तो यहां हमको देखने के लिए मिलेगा कि टीचिंग एप्टीट्यूड में आपको nature of teaching, objective of teaching, Bloom's taxonomy, levels of teaching, characteristics of teaching, teacher learner relation, factors of effective learning, role of teacher, qualities of an effective teaching, methods of teaching, teaching aid, type of education, micro teaching, inclusive education, समावेशी शिक्षा, ये सब इंपॉर्टेंट टॉपिक है। इंक्लूसिव एजुकेशन वगैरह पर डायरेक्ट डायरेक्ट टीचिंग एप्टीट्यूड से क्वेश्चन आपको देखने के लिए मिलेगा। टीचिंग एप्टीट्यूड आपको कहां जाके पढ़ना है? कहीं जाके नहीं पढ़ना है। टीचिंग एप्टीट्यूड सब कैंडिडेट फर्स्ट टाइम पढ़ रहे होते हैं।
कोई बच्चा ना तो अपने स्कूल में टीचिंग एप्टीट्यूड पढ़ रखा होता है, कोई बच्चा ना अपने ग्रेजुएशन में, पीजी में कहीं भी आप टीचिंग एप्टीट्यूड नहीं पढ़ते हो। बेसिकली एक कैंडिडेट का जब B.Ed में एडमिशन हो जाता है तब वो टीचिंग एप्टीट्यूड पढ़ता है। तो टीचिंग एप्टीट्यूड सबके लिए नया होता है, लेकिन फिर भी B.Ed Entrance Exams में आजकल ये लोग पूछ रहे हैं, तो इसको बेस्ट तरीके से प्रिपेयर करने का तरीका है कि यूट्यूब वगैरह पे मत सर्च करो, इधर उधर मत भागो दौड़ो, Delhi Bytes के प्लेलिस्ट में जाओ, टीचिंग एप्टीट्यूड शिक्षण अभिरुचि करके एक प्लेलिस्ट होगा। ये पूरा जो प्लेलिस्ट है सभी वीडियोज आठ मिनट, दस मिनट, पंद्रह मिनट के आपको देखने के लिए मिल जाएंगे। चार से पांच बार सभी वीडियोज को देख जाओ, वीडियोस को ऑफलाइन फॉर्म में सेव कर लो फोन में, चार से पांच बार वीडियोस देख जाओ, पूरा पूरा रट जाओ, और हाँ एग्जाम में श्योर रहो कि हंड्रेड परसेंट श्योर रहेगा कि टीचिंग एप्टीट्यूड का नाइंटी नाइन परसेंट क्वेश्चन आप श्योर शॉट सही करोगे, क्योंकि Delhi Bytes का ये पूरा प्लेलिस्ट B.Ed Entrance Exams के टीचिंग एप्टीट्यूड को लेकर ही बनाया गया है। ध्यान दीजिएगा, यूट्यूब पर रैंडमली टीचिंग एप्टीट्यूड के वीडियोस मत सर्च करना, क्योंकि नाइंटी नाइन परसेंट लोगों ने नेट जेआरएफ के एग्जाम से के हिसाब से टीचिंग एप्टीट्यूड का क्वेश्चन सॉल्व करा रखा है, वहां पर थोड़ा लेवल हाई देखने के लिए मिलता है। B.Ed में एवरेज स्टैंडर्ड, अ, लेवल का टीचिंग एप्टीट्यूड देखने के लिए मिलता है। और ये प्लेलिस्ट पूरा पूरा B.Ed Entrance Exams वालों के हिसाब से ही बनाया गया है, जिससे कि डायरेक्ट डायरेक्ट क्वेश्चन भी आपको पेपर में देखने के लिए मिल जाएगा। आ जाते हैं CUET BHU B.Ed Mathematics में कंप्यूटर साइंस के कौन-कौन से टॉपिक इंपॉर्टेंट है, जहां से ठीक-ठाक क्वेश्चन आपको देखने के लिए मिल जाएगा। जनरेशंस ऑफ कंप्यूटर बहुत बेसिक सा टॉपिक आपको आना चाहिए। Classification of computer, components of computer, abbreviation, data representation, storage, storage वगैरह का आपको ठीक-ठाक आइडिया होना चाहिए। Basics of internet, computer network, programming language, software, computer security, इन सब चीजों का आइडिया होना चाहिए, ठीक-ठाक लेवल का प्रिपेयर्ड होना चाहिए। अब जैसे स्टोरेज ही लिखा है, छोटा सा एग्जांपल ले लो, सब लोगों के फोन में होता है भैया क्या चौसठ जीबी का हार्ड डिस्क है, एक सौ अट्ठाईस जीबी का है, तो ठीक है, केबी, एमबी, जीबी तो तुमको समझ में आ रहा है। एग्जाम में जानते हो क्या, जेटाबाइट, पेटाबाइट, इस तरह के क्वेश्चन पूछेगा, और हाई लेवल का कि उसमें कितना जीबी होता है, उसमें कितना केबी होता है, तब बच्चा कंफ्यूज होता है। तो मतलब कहने का सेंस है कि उसी क्वेश्चन का नेक्स्ट लेवल हाई वर्जन का भी आपको टॉपिक उस पर प्रिपेयर्ड रहना चाहिए इन हेडिंग्स के अंदर। तो मेजरली जो कुछ मैंने बताया, computer science, teaching aptitude, mathematics और मतलब, अ, स्टैटिस्टिक्स, जितना टॉपिक बताया गया केवल उतना ही टॉपिक अगर आप प्रिपेयर कर लेते हो ढंग से तो हंड्रेड परसेंट रहेगा कि BHU B.Ed में बहुत हाई चांसेस रहते हैं आपके सिलेक्शन होने के लिए। ध्यान दीजिएगा, पेपर का भी मैंने ठीक ठाक तरीके से एनालिसिस कर दिया है, सो that आप मेरी बात को ठीक तरीके से कैच कर पाओ। आपने Delhi Bytes के ऐप में जाके CUET BHU B.Ed Mathematics का पेपर डाउनलोड किया होगा, तो आप ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री का जब पेपर देखोगे तो आपको नंबर सिस्टम से दो क्वेश्चन देखने के लिए मिल जाएगा, सेट थ्योरी से तीन क्वेश्चन देखने के लिए मिल जाएगा। ये थोड़ा स्कोरिंग भी होता है, सेट थ्योरी से क्वेश्चन आपको रेगुलरली हर साल पेपर में देखने के लिए मिलेगा, तो सेट थ्योरी पर अपना पकड़ बनाइए। फंक्शन के दो क्वेश्चन, मैट्रिक्स के दो क्वेश्चन, वेक्टर के तीन क्वेश्चन, एवरेज का एक क्वेश्चन, प्रोबेबिलिटी के पांच क्वेश्चन। इसीलिए देखे होगे पीछे मैंने बोला कि प्रोबेबिलिटी इंपॉर्टेंट है, प्रोबेबिलिटी का पांच क्वेश्चन है, ठीक, फाइव क्वेश्चन प्रोबेबिलिटी से, इंटीग्रेशन के तीन, डिफरेंशिएशन के तीन, ट्रिग्नोमेट्री के तीन। यस, क्लास इलेवन ट्वेल्थ का मैथमेटिक्स भी आता है, इंटीग्रेशन डिफरेंशिएशन जैसे टॉपिक आपको मैथमेटिक्स में देखने के लिए मिल जाएंगे। साथ में आपको रिग्रेशन के चार क्वेश्चन, पैराबोला के दो, हाइपरबोला एक, स्ट्रेट लाइन का एक question, y equal to mx plus c, तो m क्या होता है, m is the slope of line, c is the constant. वहां पर इस तरह के क्वेश्चंस आपको बेसिक क्वेश्चन ही आएगा। और m स्लोप कैसे निकालना, परपेंडिकुलर स्लोप क्या है, पैरेलल जो भी अगर लाइन है तो स्लोप वगैरह क्या है, इस तरह के आपको क्वेश्चंस आपको स्ट्रेट लाइन वाले में देखने को मिल जाएंगे। ज्योमेट्रिक मीन, लॉग का question, complex number, algebra and yes statistics से नौ क्वेश्चन आए थे पेपर में। कंप्यूटर साइंस के पूरे पूरे 25 क्वेश्चन आए थे CUET BHU B.Ed mathematics वालों के लिए। COQP 07 के पेपर में टोटल 25 क्वेश्चन थे। ध्यान दीजिएगा 2024 के पेपर में और 2023 के पेपर में क्या अंतर है भैया, इसमें पार्ट ए आया था, ठीक है, वो जो था, अब यहां पर पार्ट ए नहीं है, ठीक है, 2024 वाले पेपर में पार्ट ए नहीं है। अब देखो सेट थ्योरी से कितना क्वेश्चन पूछा है, एक क्वेश्चन पूछा है। फंक्शन से देखो कितना क्वेश्चन पूछा है, तीन क्वेश्चन पूछा है। इंटीग्रेशन से चार, नंबर सिस्टम से पांच, मैट्रिक्स से एक, अलजेब्रा से दो क्वेश्चन, परमुटेशन कॉम्बिनेशन से एक क्वेश्चन, लिमिट से दो, डिफरेंशिएशन एक, मिसलेनियस चार क्वेश्चन, सर्कल एक, ट्रिग्नोमेट्री दो, प्रोबेबिलिटी का एक ही क्वेश्चन पूछा था, कोरिलेशन का दो, वेरिएंस का एक, बाइनोमियल डिस्ट्रीब्यूशन का एक, स्टैटिस्टिक्स के इस बार 18 क्वेश्चन पूछे थे और कंप्यूटर साइंस से 25 क्वेश्चन। एक चीज ये भी समझो, किसी भी सेक्शन को लेकर कभी भी एकदम कंप्लीट दावा नहीं ठोक सकते कि इतना ही पूछेगा उतना पूछेगा। कंप्यूटर साइंस से 25 पूछा है, स्टैटिस्टिक्स से देखो 18 पूछा है, पिछली बार देखोगे 9 ही पूछा है, ठीक है, बल्कि इस पेपर में 100 क्वेश्चन आया था, ठीक है, क्योंकि पार्ट ए भी इंक्लूडेड था। 2024 वाले पेपर में 75 क्वेश्चन ही आया था, तब कम, तब स्टैटिस्टिक्स के 18 क्वेश्चन देखने के लिए मिल रहे हैं। तो ये सब वेरिएशन रहता है, that is the reason it is entrance exam, that is the reason it is competitive exam, ठीक है, इसीलिए प्रिपरेशन भी आपका उसी हिसाब से होना चाहिए। बाकी का अगर आप टीचर बनने के लिए सोच रहे हो, चाहे गवर्नमेंट टीचिंग जॉब में जाना चाह रहे हो, चाहे प्राइवेट या टीचिंग अब्रॉड, इन सब के लिए one of the best authentic one stop destination. Teacher बनने के लिए सोचे भी हो 2024, 2025 में, 2026 में B.Ed एंट्रेंस एग्जाम देना है, Teacher Education Resource वाला Telegram ग्रुप मस्ट है ज्वाइन करना, गुनाह है अगर नहीं ज्वाइन कर रहे हो, so much so that you are going to miss from Teacher Education Resource. And नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में कमेंट में एक व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक भी दे रखा है, जो आपका अपकमिंग B.Ed एंट्रेंस एग्जाम है उन सबको रिलेटेड केवल मुद्दे की बात, नो बकवास, केवल ढंग का अपडेट आपको इस व्हाट्सएप ग्रुप में देखने के लिए मिलेगा। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स कमेंट में मिल जाएगा, do join that WhatsApp group. And yes, Delhi Bytes के बहुत सारे वेबिनार भी होते हैं, बहुत सारे सेमिनार होते हैं जहां पर टीचर एजुकेशन के विभिन्न आयाम पर अलग-अलग तरह का डिस्कशन देखने के लिए मिलेगा, उन सब में आप ज्वाइन कर सकते हो। Delhi Bytes का पास्ट फाइव टू सिक्स ईयर का टीचिंग एक्सपीरियंस रहा है, अच्छे खासे मेरे स्टूडेंट्स हैं जो टीचिंग के फील्ड में अलग-अलग जॉब करते हैं, उन लोगों को बुलाया जाता है, उनसे आप डायरेक्टली इंटरेक्ट करके खुद समझ सकते हो कि टीचिंग फील्ड में क्या अपॉर्चुनिटी और ऑप्शन आने वाले समय में आपके लिए है। इससे आपका कॉन्फिडेंस भी बढ़ेगा और प्लस जो इस टीचिंग सेक्टर है उसका समझ भी आपके माइंड में बहुत अच्छा डेवलप होता है। एंड, uh, यस,
दिल से,
दिल से। सीटेट मतलब? सीटेट मतलब? ओके, तो पेपर बेसिकली 105 मिनट का होगा, 1 आवर 45 मिनट्स का पेपर होता है। पेपर में टोटल आपको 75 क्वेश्चन देखने के लिए मिलेंगे। एक क्वेश्चन सही करने पर 4 नंबर मिलेगा। किसी भी एक क्वेश्चन को गलत करोगे तो निगेटिव मार्किंग हो जाएगा, माइनस वन। कहने का मतलब है कि जो क्वेश्चन तुम सही किए रहोगे उसमें से भी एक नंबर काट दिया जाएगा। अगर तुम किसी भी दूसरे क्वेश्चन पर अंधी तुक्का मारते हो या किसी क्वेश्चन को गलत कर देते हो तो सही वाले में से भी एक नंबर काट दिया जाएगा। पेपर में आपको निगेटिव मार्किंग देखने के लिए मिलेगा। अब तक आप चैनल के प्लेलिस्ट में जा चुके होंगे और ये वाला प्लेलिस्ट आपने देख रखा होगा, ये वाला वीडियो बेसिकली आपने देख रखा होगा जहां पर Delhi Bytes की प्रिपरेशन क्लासेस का डिटेल है। एंड ध्यान दीजिएगा, एक चीज मैं सभी कैंडिडेट्स को क्लियर करना चाहूंगा, Delhi Bytes का प्रिपरेशन क्लास, Delhi Bytes का कोई भी प्रिपरेशन क्लास ना तो Delhi Bytes के ऐप में होता है ना तो Delhi Bytes की वेबसाइट पर होता है। Delhi Bytes का प्रिपरेशन क्लास ज्वाइन करने के लिए, since Delhi Bytes being the oldest and most trusted platform, Delhi Bytes की preparation class one to one interactive way में होती है, गूगल मीट पर होता है, तो उसको ज्वाइन करने का प्रोसीजर भी अलग है। वो इस वीडियो में बताया गया कि ज्वाइन करने के लिए आपको प्रिपरेशन क्लास ज्वाइन करने के लिए आपको व्हाट्सएप हैंडलर को कॉन्टेक्ट करना होगा। लेकिन अगर कोई ऐसा बच्चा है जिसको प्रिपरेशन क्लास नहीं ज्वाइन करना है, केवल उसको चाहिए नोट्स, मॉक टेस्ट वगैरह, तो ऐसे कैंडिडेट कुछ नहीं, गूगल के प्ले स्टोर में जाइए, Delhi Bytes का ऐप इंस्टॉल कर लीजिए, वहां पर आपको संपूर्ण पूरा नोट्स मिल जाएगा, आपके टॉपिक से रिलेटेड मॉक टेस्ट मिल जाएगा। यस, इसमें कंप्यूटर वाला नोट्स भी इंक्लूडेड है, तो वो नोट्स अपने आप में पर्याप्त है आपकी प्रिपरेशन के लिए। मॉक टेस्ट वगैरह आपको मिलने, मिल जाएगा, मैथमेटिक्स से रिलेटेड बहुत सारे क्विज वर्कशीट वगैरह आपको मिल जाएंगे, जो आपको अगर प्रिपरेशन क्लास नहीं ज्वाइन करना है, केवल जिनको मॉक टेस्ट और नोट्स वगैरह चाहिए वो डायरेक्टली Delhi Bytes का ऐप इंस्टॉल करके खुद से जाके सेल्फ से परचेज कर सकते हैं। प्रिपरेशन क्लासेस के लिए आपको व्हाट्सएप हैंडलर को कॉन्टैक्ट करना होगा। सभी सोशल मीडिया हैंडल्स के लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखे हैं, do join them. And B.Ed entrance exam के सभी अपडेट्स के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और कमेंट में नीचे दिए गए व्हाट्सएप ग्रुप से जरूर जुड़ें। God bless you all, best wishes.